नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और जितना संभव हो सके उतना ही व्हाट्सएप, फेसबुक ग्रुपों में शेयर कीजिएगा, जिससे आपको इस वर्ष आलू के 2024 रुपये प्रति कट्टा के ऊपर के भी दाम मिल जाएं। तो ऐसे में जिन किसान साथियों ने अभी तक अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में ही बेल आइकन है, उसे ऑल पर हिट कर लीजिए, तब तो वीडियो बनाने का और जानकारी देने का मज़ा भी आएगा। जब तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक वीडियो बना के जानकारी देना व्यर्थ की बात है। तो ऐसे में सभी लोग जो कि आलू में तेज़ी देखना चाहते हैं और तेज़ी लेना भी चाहते हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तब तक तेज़ी का कोई माहौल आप बना नहीं सकते। तो ऐसे में आप सभी के लिए अलग-अलग राज्यों से दो बड़ी खुशखबरी मैं आप लोगों के सामने आज जो है सार्वजनिक कर रहा हूं। साथ ही आप लोगों को uttarpradesh में चल रही मौजूदा परिदृश्यों के बारे में भी आज अवगत कराऊंगा, जिससे क्या है कि जो आपके अंदर जो घबराहट, जो भय का माहौल बनाया जा रहा है, उससे भी आपको कुछ राहत मिलेगी और उससे भी आप जो है निजात पा सकेंगे। बंगाल के बारे में भी बात करेंगे। तो किसान साथियों, सबसे पहले हम बात करेंगे देश में आलू का सबसे बड़ा क्लस्टर हब स्टेट्स कहा जाने वाला अग्रणी राज्य uttarpradesh, जहां पर हर असंभव चीज को संभव करके दिखाया दिया जाता है। आज uttarpradesh के unnao जिले में स्थित एक कोल्ड स्टोरेज से साउथ के लिए दो गाड़ी ट्रकों की ओपनिंग हुई है और ओपनिंग इस रेट पर हुई है जिसे सुनकर आप सभी अंदर से रोमांचित हो उठेंगे। साथ ही जो आपके अंदर जो है भय का माहौल और जो घबराहट मंदड़िया और किसान विरोधी अराजक तत्वों ने पैदा की है, उससे आप जो हैं उबर जाएंगे। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि क्या बड़ी खुशखबरी है, तो unnao में राशन आलू, ये चिप्स या प्रोसेसिंग या पाउडर या फ्लेक्स बनाने वाला आलू नहीं, जो रोज़मर्रा में सब्जी बनाने में काम आता है, जिसे टेबल वैरायटी अर्थात राशन का आलू कहते हैं, अर्थात जिसे आप सैंतीस सत्तानवे भी मान सकते हैं, पुखराज भी मान सकते हैं, कोई भी मान सकते हैं, लेकिन प्रोसेसिंग वाला आलू नहीं है। और इसका जो आज unnao के कोल्ड स्टोरेज से जो दो गाड़ियाँ रिलीज हुई हैं विधिवत रूप से पूजा अर्चना के करने के बाद में, जो कि चैम्बर से बाहर आया है, वो उसका रेट रहा है ग्यारह सौ बीस रुपये प्रति पैकेट पचास किलोग्राम। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, इसमें तनिक भी गुंजाइश नहीं है। अब साउथ के लोडरों ने मोहन आपके unnao से कोल्ड स्टोरेज से गेट जो खुले हैं उससे सभी की नींदें आराम कर दी हैं। और इन भावों को सुनकर बहुत तेरे लोग जो कि किसान विरोधी हैं, जो कि अराजक तत्व हैं, जो कि फटुआ हैं, नंगा हैं चालीस सेर के, ना उन पे खाने के लिए है ना पीने के लिए, नंगा क्या तो खा ले, क्या ओढ़ ले, क्या बिछा ले, ऐसी व्यक्ति जो है uttarpradesh में मिलेंगे, जो कि खंदौली में भी हैं। इसे ऐसे और कुछ ऐसे भी हैं जो वीडियो सुनकर हमारा ही वीडियो का स्क्रीनशॉट लेकर अपने उस पर लगाते हैं फेसबुक वॉल पे, ये सिद्ध करते हैं कि ये किसान विरोधी तत्व हैं। आज जब ग्यारह सौ बीस रुपये प्रति कट्टा से unnao जिले में ये खबर फैली पूरे uttarpradesh में, तो तहलका मच गया। अब जब तहलका मच गया तो उसकी ग्राउंड जीरो से सच्चाई भी हमने निकालकर सामने लाए और सही तरीके से कोल्ड मालिक ने जानकारी दी कि राशन का आलू है साउथ लोडर व्यापारियों द्वारा, जो कि साउथ के ही आ, नर, नरसिम्हन राव और कुछ और भी व्यापारी हैं, इन तीनों ने मिलकर जो है अपने यहाँ के लिए आलू लोड करके हमारे कोल्ड में से ले गए। ये मेरा uttarpradesh में पहला कोल्ड स्टोरेज है जो कि ग्यारह सौ बीस रुपये प्रति कट्टा से चैम्बर के गेट खुले हैं। मैं भगवान को हृदय से धन्यवाद देता हूँ जिन जिनकी बदौलत जो है, ठाकुर जी महाराज की बदौलत जो है मेरे कोल्ड से सबसे अच्छा रेट किसानों को आलू का मिला है। तो ये एक बड़ी खबर, खुशखबरी थी जो लोग सोच के बैठे थे कि अरे कभी ती-, तीन चार दिन से हल्ला मचाए हुए थे कि आलू के रेट गिर गए, आलू का ये हो गया, आलू का वो हो गया, कोई मतलब जिससे आलू से कोई लेना देना नहीं है, ना उसके पास आलू है, ना आलू वो करता है, ना वो आलू खरीदता है, ऐसे लोगों की संख्या ज़्यादा। दूसरा, जो नंगा आदमी, फटुआ आदमी, जो किसान विरोधी, जिन्हें तेजी किसान का आलू, किसान का प्रोडक्ट आलू नहीं कोई और चीज़ हो, उस पर अगर तेज़ी आ जाती है तो उसे देखकर उनकी पिछवाड़े सुलग उठते हैं। जब ये रेट सुने तो यकीनन धुआँ निकलने लगा पिछवाड़े से, कान में, नाक में, सब में से हाँफते रह गए। और ये साउथ लोडरों ने uttarpradesh में करके दिखाया। uttarpradesh रण बांकरों की भूमि है, यहाँ पर हर चीज़ को संभव करके दिखा दिया जाता है कि ये चीज़ है। और यदि आप ये इस बात को मानते हैं कि सोनू चौधरी ने जो कहा है वही सत्य है, तो निश्चित तौर पर आज की साल ये जो वर्ष दो हज़ार चौबीस चले है, इसे किसी का बाप नहीं मैट सकता है कि कोई आलू को सस्ता करवा दे।
ये आलू जो है, तुम तो किसान साथियों 2020 का आंकड़ा लेके चल रहे हो कि 1800 2000 बिक जाए। यहाँ तो टाट पर जेवड़ा इन लोगों के ऊपर फेंक रखा है कि तुम जो है आलू को मद्दा करके दिखाओ। तुम्हारी इस रूमर वाली बात से कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन तुम्हारी इस हरकत का unnao के कोल्ड मालिक ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। अब तुम कहीं के भी नहीं छोड़े उसने। और ऐसा जो माहौल ये क्रिएट हुआ है ना, तो मैं तो दावे के साथ कह सकता हूँ, मैंने तो आप लोगों को शुरुआत से ही कह रहा था कि आलू जो है खेतों से 800 और 1000 रुपये प्रति कट्टा बिकेगा और कोल्ड के गेट भी हज़ार ग्यारह सौ के पार ही खुलेंगे। तो आज ये हो गया। और अब जब आ, पहले भी मैं यही कह चुका हूं कि सोलह सौ रुपये प्रति कट्टा का आंकड़ा जो है आलू जो है पार करेगा। आप कतई कोई भी किसान साथी 700-800 में मत बेचिएगा, लेकिन फिर भी आप लोगों ने आलू बेचा। अब जब बेचा तो उसका खामियाजा भी आप लोगों ने उठाया। आज आप में से कई लोग जो हैं, जो 500-600 जो हमारी बात को अनसुना कर गए और बोला कि ये मरवा देगा, आज भी कई लोग जो हैं व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में ये लिख रहे हैं कि सोनू चौधरी मरवा देगा। लेकिन आप जानते हो, अपने हृदय की सीने से हाथ लगा के पूछना कि सोनू चौधरी जो कहता है वो मिलता है कि नहीं मिलता है। ऐसे लोग जिनके पास में ना आलू है ना आलू खरीद खरीद पाए हैं, क्योंकि उन्हें चस्का चढ़ रहा था कि 400-500 में हमारे किसान दे दें, लेकिन सोनू चौधरी ने वो जो है नहीं ले देने दिया किसी को और 800 और हज़ार रुपये से आज बिक रहा है। तो अब उसमें किस आप किसानों को मेरे प्रति भड़काए हुए हैं। तो इन लोगों की आप समझ लीजिए कितनी बड़ी सोची सजी रणनीति है जिससे आप लोगों को आलू सस्ता खरीदना चाहते हैं। अब किसान साथी, uttarpradesh में तो ग्यारह सौ बीस रुपये से कोल्ड स्टोरेज के गेट जो हैं ओपन हुए हैं। अब अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में, चाहे वो agra हो, हाथरस हो, मथुरा हो, आपका कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो uttarpradesh का, फिरोजाबाद भी हो सकता है, तो कोई भी डिस्ट्रिक्ट हो, अब यहाँ से नीचे तो खुलने नहीं है, यहाँ से ऊपर ही खुलेंगे गेट जो है, क्योंकि unnao के कोल्ड मालिक ने एक करके दिखा दिया। और यहाँ के कोल्ड मालिक जो आपके agra, Aligarh, Firozabad के कर रहे हैं, कोल्ड भरे हैं बावन प्रतिशत और दिखा रहे हैं अस्सी प्रतिशत, इतना बड़ा गैप। इससे क्या है कि आप लोगों के अंदर घबराहट पैदा हो कि अस्सी परसेंट कोल्ड भर गए और आप जो हैं फेंकना शुरू कर दें आलू को कि तो वो कह रहा है छः सौ तो तुम छः सौ में दे दो, वो कह रहा है सात सौ तुम सात सौ, वो कह रहा है पाँच सौ तो तुम पाँच सौ में देना शुरू कर दो। इस तरीके की जो मानसिकता है, ये जो कोल्ड मालिक हैं agra Aligarh मंडल के, ये बनाए हुए हैं। और इसी वजह से यहाँ पर सोनू चौधरी बैठा ताकि आप लोग सस्ता आलू ना दे पाएँ। मैं आप लोगों से पहले से भी निवेदन कर रहा हूँ, अगर ये सौ से एक सौ दस रुपये प्रति कट्टा का भाड़ा अगर कोल्ड में रखने से आपका चला जाए और आलू बिक जाए आपका सोलह सौ या दो हज़ार रुपये, तो वो सौ रुपये मायने नहीं रखते। लेकिन आप लोग समझते नहीं हैं इस बात को। आप सोचते हैं कि कोल्ड में जाएगा आलू, कोल्ड में नहीं, कोल्ड में तो आपका और बढ़िया होगा। अभी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, सारी पोल खोल के मैं आपको व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में दिखा रहा हूँ कि uttarpradesh में कोई भी कोल्ड स्टोरेज नहीं बढ़े गए। गवर्नमेंट का कहना है कि uttarpradesh में अभी 52 percentage of कोल्ड storage load हुए हैं। ये जो अफवाह फैलाई जा रही है इन कोल्ड मालिकों और ऐसे अराजक तत्वों के खिलाफ जो है कार्रवाई निश्चित रूप से अमल में लाई जाएगी। जैसे जिस जो जो नंबर व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में वायरल हो रहे हैं, जिन पर लिखा जा रहा है कि कोल्ड यहाँ पुल हो गए, उनसे जो है जवाब तलबी भी हो रही है। साथ ही कुछ लोगों की uttarpradesh में अरेस्टिंग भी हुई है, जो फर्जी कोल्ड भरने की अफवाह जो है व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में उड़ा रहे हैं। तो ऐसे में सरकार बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है, हमारा प्रदेश में योगी सरकार है तो योगी सरकार बहुत स्ट्रिक्ट है, इन लोगों पर कार्रवाई कर रही है। अब किसान साथियों, दूसरी सबसे बड़ी खबर हम बताएंगे गुजरात से। गुजरात में आपने देखा था कि दो कोल्ड स्टोरेज से राशन आलू की लोडिंग भी शुरू हो गई थी, शुभ मुहूर्त भी हुआ था और सब कुछ हुआ था। लेकिन यहाँ पर एक और बड़ी खबर है, गुजरात से हिम्मतनगर से यहाँ पर आलू की रैक लग रही हैं। बीते दो दिन में यहाँ पर जो है बड़ी बड़ी रैकें लगी हैं, साउथ के लिए जा रही है आलू जो है पूरा। पहले आपने ट्रकों के माध्यम से देखा था, अब जो है रैक के माध्यम से देख रहे हो। जैसा मेरा पीछे है, मैं आपको सीधा स्पष्ट तौर पे बता रहा हूँ, कोई भी यूट्यूबर नहीं बता रहा होगा इस चीज़ को, लेकिन मैं बता रहा हूँ, इसे सोनू चौधरी बता रहा है, क्योंकि सोनू चौधरी ग्राउंड जीरो पर है और वो सच्चाई उखाड़ कर सामने ला रहा है, जिससे आप सभी किसानों का जो आलू में कुछ इन्वेस्टमेंट कर किए हुए हैं, जो किसानों के हित में कोल्ड स्टोर मालिक काम कर रहे हैं, वो लोगों को ये सच्चाई दिखाना। मंदड़ियों दलालों का तो मुझ पर कोई किसान विरोधियों का ठेका नहीं है, वो तो चाहे जहाँ जाके डूब के मर जाए, मुझे पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन मेरे जो किसान हैं, मेरे जो किसान हितैषी कोल्ड मालिक हैं, व्यापारी हैं, आड़ती हैं, उन सब का और जो जिन लोगों ने आलू में पैसा इन्वेस्टमेंट किया है, उन सब का भला हो, यही मेरा प्रयास है। हिम्मतनगर गुजरात से ट्रेन देख रहे हो, लोड हो रही है निश्चित तौर पर, क्योंकि गुजरात के नाम पर भी आप लोगों को बरगलाया गया था कि कोल्ड स्टोरेज इतना फुल हो गया, इतना फुल हो गया, लेकिन कोल्ड स्टोरेज वहीं थे साठ प्रतिशत से पैंसठ, लेकिन सत्तर फिर भी नहीं हुए। खूब पंजाबियों ने जोर लगाया, खूब जो है uttarpradesh के लोगों ने जोर लगाया, लेकिन फिर भी गुजरात जो है सत्तर नहीं पहुंचा। लेकिन कुछ लोग जो हैं अपना उल्लू सीधा करने के लिए, आप लोगों के अंदर घबराहट पैदा करने के लिए इस तरीके की क्रियाकलापों को अंजाम दे रहे थे। भगवान जाने वो जो है किस उद्देश्य से कर रहे थे, लेकिन जहां तक मेरा अनुमान है वो जो है आलू सस्ता खरीदने और आप लोगों के अंदर घबराहट पैदा करने के लिए इस तरीके की प्रायोजित अफवाहों को जन्म दे रहे थे। अब किसान साथियों, uttarpradesh में ग्यारह सौ बीस से कोल्ड खुले हैं और गुजरात में आपका आलू जो है गाड़ियों से यानी कि रेल ट्रैक के माध्यम से रैक की रैक लग रही हैं। प्रोसेसिंग आलू हो या जो है राशन का आलू हो, वो सब जो है साउथ में चल रहा है। साउथ से कुछ बंगाल, आपके गुजरात से बंगाल की तरफ बांग्लादेश के लिए निर्यात हो रहा है। तो ऐसी जो संभावना है कि आलू और आगे बढ़ेगा, तो ये संभावना नहीं, ये जो है उम्मीद है और ये बढ़ेगा, इसे किसी का बाप नहीं रोक सकता है। लेकिन आप लोग जो हैं अब हिम्मत तोड़ जाते हैं, हिम्मत नहीं तोड़नी आप लोगों को। यदि आप हिम्मत तोड़ जाएंगे तो बिखर जाएंगे, और बिखर जाएंगे तो इसका ये फ़ायदा उठाने के लिए तैयार बैठे हैं। 600-700 रुपये में खरीदने के लिए तैयार बैठे हैं। अभी एक रुपया भी आलू नहीं गिरा है, तब इन्होंने 100-200 रुपये प्रति पैकेट का हल्ला मचा दिया कि 100-200 रुपये प्रति कट्टा गिर गया, कोल्ड स्टोरेज भर गए। तो यदि आप घबरा जाएंगे तो फिर जो है आप फेंकेंगे और ये लोग लूटेंगे, फिर आपको बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा। यदि कोई कह रहा है कोल्ड स्टोरेज भर गए तो ठीक है, भर गए, उसी कोल्ड स्टोरेज में हम आलू रखवा देंगे, आप चिंता ना करें, कोल्ड स्टोरेज सभी खाली है। अब किसान साथियों तीसरी बड़ी खबर बता देता हूं, जो कि आप दो खबर बड़ी सुन चुके हैं। अब तीसरी बड़ी खबर सुन लो। तीसरी बड़ी खबर है बांग्लादेश आलू निर्यात से संबंधित, जो भारत से पश्चिम बंगाल में जो हिली बॉर्डर है, चांगरा बांधा बॉर्डर है, मैंने आपको 20-20 30-30 सेकंड की दो वीडियो जब पश्चिम बंगाल के दौरे पर था मैंने आपको दिखाई थी, आपने तवज्जो नहीं दी थी। लेकिन आज आप इसे देख लीजिए, 400 मैट्रिक टन दो दिन में गया है और आज 200 एमटी में गया है। देखिए साफ है, यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ ताकि आपका आलू जो है 2024 में 2024 का भी रिकॉर्ड तोड़ जाए, 2020 का नहीं 2024 का तोड़ जाए। और ये जो लोग जो हैं अपनी मानसिकता, तुच्छ मानसिकता, क्योंकि इनके अंदर जो है अब जो है सहन करने की क्षमता तो है नहीं कि ये क्या है, क्योंकि एक कहावत हमारे uttarpradesh में आपने जानी ना, राण के पाम सागर लाजा लागे बहना है जा में मौसी, यानी खुद तो साले मर ही रहे हैं और किसानों को भी मरवाने की चेष्टा कर रहे हैं। और कई तो इसमें कोल्ड मालिक भी शामिल हैं, क्योंकि वो आलू का व्यापार भी करना चाहते हैं और उन्हें आलू सस्ता नहीं मिला है। तो ऐसे में कुछ ऐसे भी हथकंडे अपना रहे हैं। और कुछ देखिए इतना बड़ा मैं आप बता दूं, कुछ तो ऐसा है कि सौ में से अगर पाँच कोल्ड स्टोरेज भर गए, जो आसपास वाले हैं वो तो शर्म से मारे मरे जा रहे हैं कि इनके कोल्ड भर गए, अब हमारा क्या होगा। तो वो मार्केट में जा रहे हैं फ्लैक्स वाले के पास में और दो सौ रुपये देके एक बैनर बनवा रहे हैं बढ़िया सा, किसानों के सहयोग से कोल्ड हाउसफुल, और लगा दिया। और जगह है उसमें डेढ़ एक लाख कट्टे की, यानी डेढ़ लाख कैपेसिटी का कोल्ड स्टोरेज, पचास हज़ार कट्टे आए और एक लाख कट्टे की जगह है, लेकिन फिर भी शर्म से शर्मिंदगी उसके कचूटे जा रही है, क्योंकि किसान विरोधी लोग थे ना, जब इनके कोल्ड नहीं भरे जा रहे तो वो जो है सौ दो सौ रुपये का बैनर लगा रहे हैं। और ये agra में सबसे ज़्यादा खेल हो रहा है, इसे आप सभी लोग समझ लीजिए। agra में कोई कोल्ड स्टोरेज जो है अभी तक साठ प्रतिशत भी नहीं हुआ है, लेकिन इन लोगों ने ये हरकतें अपनाना शुरू कर दी हैं। और ये हरकतें क्यों अपनाई जा रही हैं? जिससे आपके अंदर एक घबराहट का माहौल पैदा हो और आप जो हैं आलू को फेंकें और ये खरीदें और फिर ये बैनर हटा के अपने कोल्ड में आलू को भर लेंगे, फिर कहाँ चला जाएगा हाउसफुल जो है। तो ये देखिए जो चुनिंदा कोल्ड स्टोरेज हैं, agra के हों या अलीगढ़ के हों या फिरोजाबाद के हों, फिरोजाबाद में दो तीन कोल्ड स्टोरेज, दो कोल्ड स्टोरेज भरे गए जो कि कोटकी और जो है जेनसन्स, इनका तो श्योर लिया है क्योंकि ये जो है किसान हितैषी कोल्ड स्टोरेज है, एक सिरसागंज में। अब ये तीन कोल्ड स्टोरेज बनने के बाद में फिरोजाबाद में एक हवा उड़ा दी कि फिरोजाबाद में कोल्ड फुल हो गए, जबकि फिरोजाबाद के आज के अमर उजाला में ये खबर छप रही है, देखो इसमें साफ लिखा हुआ है। अब इससे भी कोई जो वो कर रहे करने लग जाए तो उससे बड़ा बेवकूफ़ मैं किसी को नहीं मानता हूँ कि इतनी बड़ी बिगेस्ट न्यूज़ और वो भी नॉर्थ इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर में ये आर्टिकल प्रकाशित हो रहा है कि वो तो जो कि इसकी जो कैपेसिटी है और आलू आया है आठ दशमलव आठ लाख तीन हज़ार पैकेट, यानी कि टन में। तो इससे देख लीजिए आधा आलू आया है अभी, तो फिरोजाबाद में कितना हुआ, पचास प्रतिशत कोल्ड हुआ। एक दो कोल्ड स्टोरेज तो हर ज़िले में भरे जा रहे हैं, ऐसा कोई वाली बात नहीं है, लेकिन जो माहौल ख़राब किया जा रहा है कुछ लोगों द्वारा किया जा रहा है। तो ऐसे में आप लोगों से मेरा हाथ जोड़कर विशेष अनुरोध और निवेदन रहेगा, ऐसे लोगों की बातों में आने की अपेक्षा आप जो हैं अपने बुद्धि विवेक से काम लीजिए। आपके हाथ में भी मोबाइल है, आपके पास में भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में जो इस तरीके की वाहियात बातें कर रहा है उस पर ध्यान मत दीजिए, क्योंकि इनके पास में कुछ नहीं है, ना खाने को, ना ओढ़ने को, ना बैठने को, ना बिछाने को। ये तो नंगा है चालीस सिर के, और ये तो चाह रहे हैं कि आप भी नंगे हो जाएं। तो किसान भाइयों, आप सभी लोग बहुत ज़्यादा इतना स्ट्रिक्ट हो जाइए कि आलू अगर आपको कोल्ड स्टोरेज करना पड़े तो कीजिए, लेकिन 700-800 देना नहीं है। जब 1120 रुपये uttarpradesh में कोल्ड खुल रहा है तो तुम्हारा आलू इससे भी नीचे गिरा हुआ नहीं है कि तो तुम्हारा आलू जो है 700 और 800 में आप लोग जो है इन लोगों को अपना आलू ऐसे दे दो घबराहट में आके। ये लोग तो पूरा प्रोपेगेंडा फैलाएंगे फैलाएंगे। तो ऐसे में अब ये सारी स्थितियां हैं। बांग्लादेश भी आलू निर्यात हो रहा है, गुजरात से भी आलू की लगातार जो है पहले कोल्ड से चल रहा था, अब जो है रैक लोड हो रही हैं, और uttarpradesh में भी यही हाल हो रहा है कि 1120 से कोल्ड खुल रहे हैं। तो आलू में तो तेज़ी बन गई और आलू में तेज़ी अभी किसी का बाप नहीं रोक सकता है। अब मंदड़ियों की सुलगे या सुलगे किसान विरोधियों की या सुलगे कोल्ड मालिकों की, क्या फ़र्क पड़ने वाला है। अब आलू रुकने वाला नहीं है। और अगर आप लोग एकदम स्ट्रिक्ट हो गए तो निश्चित तौर पर ये तो आलू बुलेट की तरह आगे बढ़ेगा, कोई नहीं रोक पाएगा। और इसी वजह से किसान साथियों, मैं आप लोगों से बार-बार यही निवेदन करता हूँ कि आप सभी लोग जो हैं, क्योंकि अभी तक किसी यूट्यूबर ने आपको ये जो गुजरात की है या unnao की है या बांग्लादेश आलू निर्यात की है, इसकी जानकारी नहीं दी होगी। अकेला इकलौता शेर बैठा है तुम्हारे साथ, तुम्हारा भाई, तुम्हारा मित्र, जो कि ज़मीन से सच्चाई उखाड़कर आप लोगों के सामने दे रहा है और वो आप लोगों को पत्थर की लकीर भी मिल रही है कि ये है। दो दिन जरूर लेट हो जाए लेकिन तीसरे दिन आपके सामने आ जाती है। आप खुद समझ रहे हैं और सोच भी रहे हैं। तो ऐसे में इन जो प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है, इन चीज़ों से आप बचिए, बहुत दूर रहिए। जितना दूर इन लोगों से रह लोगे उतना ही आप जो है आलू में इस बार अच्छे दाम ले लोगे। अगर आप इसी तरीके से करते रहे कि सोनू मरवा देगा या वो तो इसी पे बैठा है, कोल्ड भर गए या ये भर गए, ये सिर्फ किसान विरोधी और मंदड़िया लोगों की चाल है, नंगे लोगों की, फटुआ लोगों की, जिनके पास न तो आलू खरीदने के लिए पैसा है, न परिवार चलाने के लिए पैसा है। इनका सारा कुछ जो है हम किसानों के आलू से चल रहा था।
लेकिन अब जब आलू तेज हो गया तब इन्हें कमाई के रास्ते दिखने लग गए कि अब जो है आलू जो है साउथ की मंडियों में डिमांड आ रही है, बंगाल में आलू कम है, uttarpradesh में कम है, पंजाब में कम है, गुजरात में कम है, तो आलू में तो तेज़ी आनी आनी है। तो ऐसे में ये उस आलू को लपकने के लिए इस तरीके के हथकंडे हर ग्रुप में, हर उसमें आपको मिल जाएंगे। और कुछ लोग जो हैं इस वीडियो का भी स्क्रीनशॉट जो है निर्लज्ज किस्म के लोग हैं वो शेयर करेंगे। कई लोगों का पहले भी मेरे, मेरी जो है शेयर की गई है, तो देखो मेरे पे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। इससे आप लोगों का जो नीचतापन है, जो नंगपन है, वो किसानों के सामने सार्वजनिक हो रहा है, क्योंकि आप सभी लोग जो हैं किसान विरोधी हैं और किसानों का कभी आप लोग भला नहीं चाहते हैं। और यही कारण है कि आप लोगों को 100 से 200 रुपये का बैनर बाज़ार से छपवा कर अपने कोल्डों के बाहर लगाना पड़ रहा है कि आप जो हैं, क्योंकि कोल्ड भर नहीं पाए हैं और ब-, ब-, पड़ोसी का भर गया, तो ऐसे में अब हम तुम जाओगे कहाँ, तो तुम्हें तो डूब के मरना ही मरना है। तो 100 का लगाओ या 300 का लगाओ, ये तो सामने आना ही आना है। 15-20 दिन बाद जब कोल्डों से ल-, म-, खींच मचेगी आलू की साउथ के लिए, तब आपके सब जो है किसानों के सामने जो तुम गुड़ खिला रहे हो ना, 200-300 रुपये के बैनर लगा के 50% कोल्ड भराए और दिख रहे हो कि होली की शुभकामनाएं और किसान भाइयों के सहयोग से हमारा हाउस कोल्ड जो है हाउसफुल, ये तो 15 दिन बाद मालूम पड़ेगा जब साउथ के लिए लोडिंग खिंचेगी, तब सब किसानों के सामने आ जाएगा ये झूठ बोलता था कोल्ड मालिक जो है। तो ऐसे में सभी किसान भाइयों समझ जाइए, कोई भी uttarpradesh में कोल्ड स्टोरेज 50 से ऊपर नहीं भरा है। यूं 100 में से अगर 4 को छोड़ दो, अगर 4 बढ़ गए तो 95 जो जनरल है वो खाली पड़े हुए हैं। किसी में 40% आलू आया है, किसी में 50% आया है, किसी में 55 भी आ गया, लेकिन इससे ऊपर किसी भी कोल्ड स्टोरेज में 1% भी आलू नहीं आया है। ये सब इन लोगों की मनगढ़ंत चाल है, कैसे भी आप लोगों से सस्ता आलू हथियाया जा सके। तो बहरहाल किसान साथियों, वीडियो में मेरे साथ में इतना ही, लेकिन 700-800 कतई मत बेचना, चाहे आपको कोल्ड स्टोरेज में आलू रखना पड़ जाए, 100 रुपये का भाड़ा देना पड़ जाए, लेकिन कदापि इन लोगों को आलू 700-800 रुपये में मत दीजिएगा, मत दीजिएगा, क्योंकि आलू जो है 2024 का भी रिकॉर्ड तोड़ेगा, 2020 छोड़ दीजिए, क्योंकि बहुत असीम संभावना है और भविष्य उज्जवल है। तो बहरहाल किसान साथियों, वीडियो में मेरे साथ में इतना ही, और सभी किसान साथी ज़्यादा से ज़्यादा चैनल पर जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही अन्य किसानों को व्हाट्सएप फेसबुक के माध्यम से वीडियो ज़रूर शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि अब ये जो 1120 का uttarpradesh में कोल्ड गे, गेट खुले हैं, ये जो है और आगे बढ़ते रहें। तो बहरहाल वीडियो में मेरे साथ में इतना ही। आप सभी लोगों की साल जो है बहुत शुभ हो, आपको आलू के इस बार जो है बहुत अच्छे रेट मिलते रहें जो कि आपने सोच रखे हैं, चाहे वो आप हाइब्रिड किसान हो या वो सैंतीस सत्तानवे चिप्सोना, सूर्या, एल आर या ज्योति या आप के बाईस या हॉलैंड या कोई भी प्रजाति हो जो आपने सोच रखा है वो आपको आलू के दाम मिल जाएं। हालांकि जो 3-4 सालों से आप घाटा उठा रहे हैं उसकी पूर्ति नहीं की जा सकती है, मैं इसे दोहरा रहा हूँ, लेकिन काफ़ी हद तक आप लोगों को इस वर्ष आलू के अच्छे दाम मिल जाएंगे, बशर्ते आप जो हैं अपना माइंड सेट करें, स्ट्रेंथ लाएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में शेयर करें। धन्यवाद।